मैसूर शहर में एक आदमी था, लोग उसे एक तरह का भूत भगाने वाला या तांत्रेक मानते थे, इस आदमी ने बोतलों में भूत बंद करके रखे हैं, तो मैं उससे दोस्ती करने लगा, मैंने सोचा एक बोतल चुरा लूँगा, क्योंकि मुझे वाकई भूत देखना था सद्गुरु आप कहानियों के बारे में बात कर रहे थे, तो हम बातचीत कर रहे थे और हम सहमत थे कि जब हम छोटे थे, तब हमने जो सबसे अच्छी कहानिया सुनी, अपने परिवार वालों से, या अपने दादा दादी से, अपने दोस्तों से, अपने बड़ों से, वे हमें डरना अछ्छा लगता था फिर भी हम वो भूतों की कहानिया सुनना जाहते थे सारी कहानियों में से ये बच्चों की पसंदीदा कहानिया होती है क्या आप भूतों का कोई किस्सा सुनाना चाहेंगे? पहाडों में आपकी यात्राओं के दोराने ऐसा कुछ हुआ था ये मुझे वाकई परिशानी में डालने वाला है देखिए आपको भूतों की कहानिया सुनाने का मकसद आपको डराना नहीं था बलकि आपको रॉंग्टे खड़े कर देने वाला अनुभव देना था एक बार लुईसियाना राज्य में एक नाई की पूरी दुकान हर किस्म की हॉरर कॉमिक्स और भूतों की कहानियों से भरी हुई थी और हर तरह की सिर्फ वैसी चीज़ें कोई अखबार या मैगजिन नहीं सिर्फ यही चीज़ें तो एक दिन किसी ने नाई से पूछा आपने अपनी पूरी दुकान को सिर्फ ऐसी कहानियों से क्यूं भर रखा है क्या तुम्हारे पास कुछ और नहीं है स्टाइल के बारे में फैशन के बारे में कुछ नहीं सिर्फ भूतों की डराने वाली कहानिया आखिर क्यों उसने कहा देखिए मेरा काम ऐसा है कि अगर किसी के बाल खड़े हुए हूँ तो काम आसान हो जाता है तो पूरा मकसद आपको रॉंग्टे खड़े करने वाला अनुभव देना था ना कि आपको डराना और मैं बताना चाहता हूँ कि मैं इससे बहुत आकर्शित हुआ था मैसूर शहर में एक आदमी था जो मैसूर सिटी कॉर्परेशन में एक अधिकारी भी था लेकिन लोग उसे एक तरह का भूत भगाने वाला या तांतरिक या वैसा कुछ मानते थे मैं हमेशा वैसी चीज़ें खोजता रहता था तो किसी ने मुझसे कहा इस आदमी ने बोतलों में भूत बंद करके अपने पूजा स्थल, कारिशाला या ऐसी किसी जगे रखे हैं तो मुझे वहाँ जाना था पर उसने शुरू में हमें इजासत नहीं दी पर मैं अड़ा रहा फिर वो मुझे अंदर ले गया और उसने कई बोतले दिखाई उसने कहा इसमें ऐसा भूत है, ये एक औरत है, ये एक आदमी है मैंने गोर से देखा, मुझे आदमी या औरत नहीं दिखे, मुझे ढखकन लगी, पारदर्शी बोतले ही दिखी तो मैं उससे दोस्ती करने लगा मैंने सोचा एक बोतल चुरा लूँगा क्योंकि मुझे वाकई भूत देखना था क्योंकि मैंने बहुत सारी चीजें सुन रखी थी, बहुत सारी बातें, जबरदस्त किस्म की कहानिया इसने मुझे और ज़ादा उत्सुक बना दिया इसने मेरे रोंग्टे खड़े नहीं किये और नहीं मैं डरा, बलकि मैं और ज़ादा उत्सुक बन गया मैं लगातार कई महीनों तक हर रात शम्शान में बिता चुका था क्योंकि मैं देखना चाहता था तो लोग आते थे, मुर्दे को जलाते थे और जब लकडियों में शव जलते हैं तो ये 4-5-6 घंटों तक जलते हैं लोग वहाँ घंटे, डेड़ घंटे ठहरते हैं, फिर उन्हें और भी काम होते हैं वे लोग रोते हैं, सुबकते हैं और फिर वहाँ से चले जाते हैं। आम तोर पर होता ही ये है कि जब आग जलती है, क्योंकि हर चीज में खर्च का पहलू भी हमेशा होता है। अगर वे जादा देर जलने के लिए काफी लखड़ी नहीं लगाते, तो जब शव का बाहरी हिस्सा जलता है, तो सबसे पहले गर्दन जल जाती है, क्योंकि वो सबसे पतली होती है, और गर्दन की हड्डिया जलने के बाद, जलता हुआ सिर लुढ़क जाता है, तो मैं ही उसे डंडी से उठा कर वापस रखता था, और इंतजार करता था, भूत कहा है, वो आता ही नहीं था, कई-कई महीनों तक मैं वहां बैठा, कोई भूत नहीं आया, किसी ने कहा, तुम इमली के पेड़ में कील ठोको वो आएगा, मैं पेड में बार-बार कीले ठोक कोई नहीं आये, किसी ने कहा, इस घर में भूत रहता है, तो मैंने मालिक से कहा, प्लीज मुझे जाने दीजे, मैं वहां सो कर देखना चाहता हूं कि भूत आता है या नहीं, कुछ नहीं हुआ, फिर मैं इस आदमी के पास गया, और जब उसने साफ कहा कि वो इस बोतल में ह तो मैं वो बोतल चुराना चाहता था, लेकिन वो अपनी बोतलों को बहुत संभाल कर रखता था, तो मैंने कुछ बाहर निकलते नहीं देखा, लेकिन उसने मुझे एक चीज दिखाई, उसने चावल के आटे से एक विस्तृत डिजाइन बनाई, उसने पांच कोनों पर एक तो है, मुझे नहीं पता कि ये भूत है या कुछ और जो भी हो, पर वो उन पांच अंडों के पास बिल्कुल नहीं गया था, उसने दूर से और पांचों अंडे फूट गए, तब ये मुझ पर असर कर रहा था, और फिर मैं अपने घर के पिछवाडे में पहुँचा और यहाँ वहाँ देख रहा था, तब मैंने देखा अमरूद के पेड़ से फल लटक रहे हैं, अमरूद, मैंने एक अमरूद को देखा, अमरूद गिर गया, मैं चौक गया क्या, मैंने ये बार-बार किया, हर बार अमरूद गिरा, तब मैं अपने दोस्तों को लाया, अरे बे एक बार नहीं, पांच, दस बार मैंने किया, तो ये कोई संयोग नहीं था लेकिन फिर ये सब करने के लगभग तीन दिनों में एक अरूची जो मैंने जीवन में कभी अनुभव नहीं की क्योंकि मैं कभी उन दायरों में नहीं गया हूँ एक तरह की अरूची मेरे पूरे शरीर में भर गई मैं समझ गया कि मैंने कोई बहुत बुनियादी गलती की है मैंने खुद से कहा फिर कभी नहीं, अगर तुम्हें अमरूच चाहिए, तो पेड़ पर चड़ कर तोड़ो जीवन में कुछ चाहिए, तो मेहनत करके हासिल करो ऐसी चीज़ें हम फिर कभी नहीं करेंगे मुझे एसास हुआ कि अपनी उर्जा के वैसे इस्तमाल में कोई बुनियादी गलती है तो भूत क्या होता है? आप सभी शरीर धारी भूत है जो घूम रहे हैं, बैठे हैं, हर कोई आप शरीर वाले भूत हैं लेकिन अचानक किसी ने अपना शरीर खो दिया और आप सोचते हैं कि वे भेंकर हैं क्यों? वे आपकी ही तरह हैं, वे बस शरीर खो चुके हैं क्या ये सच है कि आपने शरीर को कुछ समय में इकठा किया है? मान लीजिए, आप बहुत ज़ादा खाने लगे और आप इतने मोटे हो गए और आप योग कारिक्रम में आए या कुछ और किया और धीरे धीरे आप घट कर अपने साइज के आधे रह गए तो क्या इसका मतलब ये है कि आपका आधा इससा भूत बन गया? हलो? तो किसी ने अगर अपना शरीर खो दिया धर्ती से 50-60 किलो उठा कर हमने जो ये शरीर बनाया है अगर वे इसे वापस रख देते हैं तो क्या वो भूत है? तो आप भी शरीर वाले भूत हैं, है न? तो जीवन को देखने का ये असामान्य तरीका है सिर्फ इसलिए कि किसी ने अपना शरीर खो दिया है वो कोई बुरी चीज हो गया है कोई डरावनी या भयानक चीज ये जीवन को देखने का एक बहुत असमान्य तरीका है जीवन की प्रकृती ऐसी है कि चाहे देखिए, अभी आप इस बात पर गौर कीजिए बुद्धी से नहीं, वाकई महसूस करके क्या आप सभी सांस ले रहे हैं, हेलो, मैं बस जांच रहा हूँ तो अगर आप सांस ले रहे हैं, मान लिजे कि ये एक बिल्डिंग की तरह होता अभी हम इस आंगन जैसी जगे पर हैं तो आपकी सांसे यहां मौझूद जीवन हैं आप इसको हवा कह सकते हैं लेकिन असल में ये जीवन है, क्योंकि अगर मैं इसे हटा लूँ तो ये चला जाएगा हां, आपका जीवन चला जाएगा सिर्फ इसी लेन देन के कारण जीवन चल रहा है, है न तो ये बस हवा या ओक्सिजन या इसकी उसकी बात नहीं है ये एक जीवित ब्रह्मांड है आप एक छोटे बुल्बुले की तरह हैं आपने थोड़ा सा जीवन कैद कर लिया है क्या आपने साबुन के बुल्बुले उड़ाए हैं कम से कम जब आप बच्चे थे तो जब आपने साबुन के बुल्बुले उड़ाए आपका बुल्बुला इतना बड़ा था मेरा उतना बड़ा था, मान लीजे हम उन्हें देख रहे थे, ओ, ये मेरा बुलबुला है, वो तुम्हारा बुलबुला है, फिर वो फूट गए, जब वे फटे, तो आप ये नहीं कहते, ये मेरी हवा है, वो तुम्हारी हवा है, है न? ये भी बिल्कुल वैसा ही है, ये बस बुलबुला है, आपने इसमें थोड़ा जीवन कैद कर लिया है, और ये एक खास तरीके से काम कर रहा है, जब ये बुलबुला फटता है, तब मेरा जीवन और आपका जीवन जैसी कोई चीज नहीं होती, हो सकता है कि आप पूरा बुल भूत कहेंगे, फिर आप शरीर वाले भूत हैं। कर दो पूरा जीवन जीवन काम कर दोड़ झाले पूरा जीवन जीवन जापका जीवन जीवन बछता है, तब मेरा जीवन दुल रहा हैं।